So welcome back to another video. मैं अमेय स्वागत करता हूं आपका Ameyzingg Engineers में। तो नया अपना mahatransco का जो रिक्रूटमेंट आया है, जो शॉर्ट नोटिस हमने कल देखा था, उससे रिलेटेड बहुत सारे डाउट थे स्टूडेंट्स के माइंड में। तो मैंने टेलीग्राम पे पूछा भी था कि अगर आपको कुछ डाउट है तो मुझे पर्सनली मैसेज कर देना, या फिर जो कुछ भी कमेंट्स आए हैं तो उससे रिलेटेड जो कुछ भी आपके माइंड में जो डाउट्स है वो हम लोग आज के लेक्चर में कवर करेंगे। वीडियो आखिर तक जरूर से देखना, आपके मैक्सिमम डाउट्स यहाँ पे कवर हो जाएंगे। और अगर इसके अलावा भी अगर आपके माइंड में कुछ डाउट है तो आप हमें नीचे कमेंट्स में पूछ सकते हो। ओके, तो सबसे पहले है कि Exam Date कब होगी। तो सबसे पहले टोटल टेन, अ, यहाँ पे, अ, एडवर्टाइजमेंट आने वाले, तो उसमें से अभी वन, टू एंड थ्री जो एडवर्टाइजमेंट है वो यहाँ पे इन्होंने अपलोड कर दिया है। उसमें से जो सेकंड एडवर्टाइजमेंट है उनका जो एग्जाम का अप्रोक्सीमेटली उन्होंने डेट दिया है, tentative date for the selection process, जो सुपरिटेंडेंट इंजीनियर का है, जहाँ पे, अ, एक्सपीरियंस मांगा गया है, तो उनका जो Exam Date है वो या फिर जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो सितंबर या अक्टूबर के बीच में यहाँ पे रहेगा। तो हम लोग भी ऐसा एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि अप्रोक्सीमेटली सितंबर अक्टूबर के अराउंड ही अपना जो एग्जाम है वो रहेगा। तो अभी चालू है जून, तो अभी ख़त्म हो, हो, हो गया ऑलमोस्ट। अभी अपने पास कंप्लीट जुलाई बाकी है, जुलाई, अगस्त और सितंबर हम लोग कंसिडर करेंगे, ठीक है। मिड सितंबर भी अगर हम लोगों ने कंसिडर किया फिर भी यहाँ पे अप्रोक्सीमेटली सिक्सटी डेज ये दो मंथ का, और सितंबर का टोटल से, अ, फिफ्टीन डेज हम लोग कंसिडर कर सकते हैं। यानी कि अपने हाथ में अभी भी मिनिमम बोल रहा हूँ, मिनिमम अपने हाथ में अभी भी सेवेंटी फाइव से नाइन्टी डेज है। ओके, तो ये अप्रोक्सीमेटली हम लोग अगर तीन महीना भी कंसिडर करेंगे तो भी एक एग्जाम क्रैक करने के लिए बहुत होता है। कोई भी अगर फ्रेशर भी रहेगा तो भी वो ईजिली अच्छे से यहाँ पे कर सकते हैं। ओके, तो उसके लिए प्लान कैसा रहेगा, शेड्यूल कैसा रहेगा, हम लोग एक एक करके डिस्कस करेंगे। उसके बाद बहुत सारे स्टूडेंट के माइंड में भी था कि डिप्लोमा के लिए कोई वैकेंसी है कि नहीं, क्योंकि मैंने कल, अ, बताया था कि डिप्लोमा के लिए भी यहाँ पे वैकेंसी है। थोड़ा बहुत कंफ्यूजन हुआ था शायद वहाँ पे, लेकिन मैंने, अ, कुछ, अ, सीनियर से बात की या फिर जो, अ, mahatransco के अंदर जो का-, अ, अभी जॉब कर रहे हैं फिलहाल, उनसे मैंने थोड़ी बात करके, लेकिन, लेकिन वहाँ पे भी उनको एग्जैक्ट क्लियर नहीं है कि इनमें से कुछ डिप्लोमा के लिए वैकेंसी है कि नहीं है, क्योंकि प्रीवियस कुछ भी करियर, जो करियर पेज पे हम लोग अगर जाएंगे तो वहाँ पे भी क्लियर कट यहाँ पे कुछ भी मेंशन नहीं है। और ये जो assistant engineer है ये तो डायरेक्टली रिक्रूटमेंट होगा, लेकिन जो एट नंबर का जो एडवर्टाइजमेंट है सीनियर टेक्नीशियन, टेक्नीशियन वन और टेक्नीशियन टू, शायद इसके लिए एक्सपीरियंस लगेगा। और असिस्टेंट जो टेक्नीशियन है वो आईटीआई के लिए है वो कंफर्म है, और जो assistant engineer है वो डिग्री के लिए कंफर्म है, लेकिन डिप्लोमा के लिए शायद यहाँ पे वैकेंसी नहीं है। हम लोग फुल नोटिफिकेशन का वेट करेंगे। उससे रिलेटेड ये डॉक्यूमेंट है वो मिला है, आप यहाँ पे देख सकते हो सीनियर टेक्नीशियन, टेक्नीशियन वन और टेक्नीशियन टू है। ये अभी का नहीं है, ये पुराना है, लेकिन यहाँ पे हमें देख सकते हैं कि total six year six years of experience in power transmission sector. यहाँ पे अगर डायरेक्ट रिक्रूटमेंट हुआ तो, अगर इंटरनल नोटिफिकेशन आया तो भी, अ, दो से चार साल का यहाँ पे इन्होंने एक्सपीरियंस है वो मांगा है, ठीक है। तो यहाँ पे शायद एक्सपीरियंस लगेगा assistant engineer और जो, अ, नाइन नंबर का जो पोस्ट है असिस्टेंट टेक्नीशियन, उसके लिए कोई भी यहाँ पे एडिशनल इन्होंने एक्सपीरियंस है वो नहीं मांगा, ठीक है। तो अभी तक के लिए तो इतना ही है, लेकिन हम लोग ऑफिशियल नोटिफिकेशन के लिए वेट करेंगे। आगे देखते हैं प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी या फिर प्लान क्या रहेगा। देखो ये एक वीडियो में हम मैं कंप्लीट करने की कोशिश नहीं करूँगा, इसके लिए मैं सेपरेट वीडियो लेके आऊँगा। सेल्फ स्टडी जो कर रहे हैं, जो फ्रेशर स्टूडेंट है, यानी कि जो रिसेंटली अभी पास आउट हुआ है 2023 में, या फिर जो अभी आगे आने वाले सेमेस्टर में पास आउट होंगे, तो उनके लिए क्या प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी रहेगी, क्योंकि अभी तक नोटिफिकेशन आया नहीं है, कुछ स्टूडेंट्स का रिजल्ट आना भी बाकी है, एक दो महीने में, एक दो महीने में आ जाएगा। तो उनके लिए प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी क्या रहेगी या फिर उनका प्लान कैसे वो एग्जीक्यूट कर सकते हैं, उनके लिए मैं वीडियो बनाऊंगा। मीन्स एक ही वीडियो में सारी चीज़ें कवर करूँगा। जो सेल्फ स्टडी सेल्फ स्टडी कर रहे हैं या फिर मतलब कोचिंग से या फिर ऑनलाइन कोर्सेज से, या फिर हम लोग ऐसे कह सकते हैं कि वो खुद से पढ़ रहे हैं या फिर कहीं पे जाके नहीं पढ़ रहे, घर पे ही पढ़ रहे, या फिर हम लोग ऐसे कह सकते हैं जो फ्रेशर स्टूडेंट है, ओके, जो फ्रेशर स्टूडेंट है और जो कोचिंग या फिर ऑनलाइन कोर्सेज करे, ओके। यहाँ पे मैं हटा देता हूँ, सेल्फ स्टडी ने हटा, हटा देता हूँ। यहाँ पे यहाँ पे अगर हम लोग कंसिडर करेंगे फ्रेशर्स ही है, तो फ्रेशर्स के दो कैटेगरी हम लोग कंसिडर करेंगे, एक तो सेल्फ स्टडी वाला और दूसरा है वो या तो कोचिंग में या फिर ऑनलाइन कोर्सेज से वो पढ़ रहे हैं, तो उनके लिए प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी क्या रहेगा। जो एक्सपीरियंस स्टूडेंट है, यानी कि ऑलरेडी उन्होंने बहुत सारे एग्जाम दिए हैं, या फिर जो पिछला वाला ट्रांसको का एग्जाम था या फिर जो रिसेंटली अभी Genco एग्जाम हुआ है वो बहुत ही कम मार्जिन से उनका सिलेक्शन नहीं हो गया है, तो उनके लिए अभी प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी क्या रहेगा। और जो कोई भी जॉब के साथ साथ प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उनका प्रिपरेशन या फिर प्लान कैसा होना चाहिए, सारे चीज़ें हम लोग एक एक करके डिस्कस करेंगे आगे आने वाले वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग वो कवर करेंगे। तो आज के वीडियो में सिर्फ हम लोग जो कुछ भी डाउट्स है वो सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, ओके, जो मेन मेजर स्टूडेंट्स ने पूछा था। आगे था कि which books to refer, कौन से कौन से बुक है वो हम लोग रेफर करेंगे। तो सी थ्योरी पढ़ने के लिए कोई भी रेफर करना मत, कोई भी बुक है वो रेफर मत करना, क्योंकि स्टैंडर्ड बुक है वो पढ़ने के लिए आपको बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। सिर्फ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस है उनके लिए आप यहाँ पे रेफर कर सकते हो। एक एक करके मैं आपको सजेस्ट करते जाऊँगा। तो SSC JE की जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है वो आप रेफर कर सकते हो। मेडेजी की तरफ से जो बुक आता है बहुत अच्छा है, यहाँ पे सॉल्यूशंस वगैरह भी मैक्सिमम इन्होंने यहाँ पे करेक्ट दिए है, तो ये आप बुक है वो रेफर कर सकते हो। भले ये जेई के लिए है, SSC JE लिखा है, लेकिन इसके जो क्वेश्चन है वो बहुत बहुत अच्छे हैं और ये कुछ कुछ एई के एग्जाम में भी बहुत बार पूछे गए हैं। और अगर आपने ये कंप्लीट बुकलेट सॉल्व कर दिया तो आपका कंसेप्ट है वो बहुत अच्छे लेवल पे क्लियर हो जाएंगे। तो ये बुकलेट है अगर आपके पास नहीं है तो ज़रूर से आप परचेस कर सकते हो, बहुत अच्छा बुक है, कोई प्रमोशनल वीडियोस नहीं है, मैंने पर्सनली यूज़ किया था तो इसलिए मैं आपको यहाँ पे सजेस्ट कर रहा हूँ, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एक बहुत बड़ा रोल है वो प्ले करते हैं, ओके। इसका लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आगे ट्रांसको, Genco और डिस्कॉम का एक बुक आता है एस की तरफ से, लेकिन वो अभी आउट ऑफ स्टॉक है, ओके। ये जो बुक है बहुत सारे स्टूडेंट के पास था, लेकिन अभी ये आउट ऑफ स्टॉक हो गए, तो इसके लिए आप अल्टरनेटिव ये जो बुक है OHM's Institute की तरफ से जो आता है ये भी आप रेफर कर सकते हो। इसका इंडेक्स मैंने यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया, लिंक वगैरह है वो सारे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। OHM's Institute भी मतलब जो एस, ACE Academy से जो फैकल्टी है, एक्सपीरियंस फैकल्टी, उन्होंने ही वहाँ से निकल के अपना इंस्टीट्यूट है वो एस्टेब्लिश किया है OHM's Institute. तो इसका भी बुक है वो अमेजन पर वगैरह आपको ईजिली मिल जाएगा। और इसमें SSC JE के भी क्वेश्चंस है, तो अगर आपने SSC JE का बुक आपके पास नहीं है आपको ट्रांसको, डिस्कॉम और Genco के भी क्वेश्चंस देखने हैं तो आप शायद ये कॉमन है वो बुक है वो परचेस कर सकते हो। इसमें दोनों SSC JE के भी और ट्रांसको Genco डिस्कॉम के भी जो क्वेश्चंस है वो आपको यहाँ पे दिखाई देंगे। ओके, टोटल यहाँ पे 828 पेजेस का यहाँ पे आपको कंप्लीट मिल जाएगा। कुछ कुछ एडिशनल टॉपिक्स भी है जो हमारे काम के नहीं है, लेकिन वो आप इग्नोर कर सकते हो। ओके, तो ये भी आप अगर आप चाहिए तो रेफर कर सकते हो क्वेश्चंस के लिए। ठीक है, तो ये हो गया टेक्निकल की बातें, या फिर आप ऑनलाइन पे भी सर्च कर सकते हो, कुछ भी एमसीक्यूज होते हैं। मैंने वीडियो भी बना कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हम लोग कैसे यूज़ कर सकते हैं या फिर कहाँ से आप निकाल सकते हो, इसका लिंक है वो आपको एंड स्क्रीन पे यहाँ पे आपको मिल जाएगा, मैं आपको बता दूंगा। उसके साथ साथ नॉन टेक्निकल के लिए आप ये बुक है वो रेफर कर सकते हो, अरिहंत की तरफ से आता है। यहाँ पे क्वेश्चन है बैंक पीओ की तरफ से, क्योंकि अपना जो एग्जाम है वो IBPS की तरफ से कंडक्ट करने वाला है, तो इसलिए जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है वो अपने लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। कंटेंट भी मैंने यहाँ पे आपको दे दिया इस बुक के अंदर क्या क्या आएगा, तो आप इससे रेफर कर सकते हो चाहिए तो। बहुत अच्छा बुक है, मैंने पर्सनली यूज़ किया है। क्वेश्चन क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए यहाँ पे आपको ईजिली समझ में आ जाएगा। थोड़ा बहुत मिस्टेक्स है इसमें, लेकिन हम अपने को क्वेश्चन से मतलब है, सिर्फ आपको क्वेश्चन है वो कैसे कैसे प्रैक्टिस करना है ये आपको देखना है। क्वांटिटेटिव का है और रीजनिंग का भी है, ठीक है। और मराठी के लिए आप अपना नॉर्मल कोई भी वीडियो है वो देख सकते हैं यूट्यूब पे, जो आपको अच्छा लगेगा। उसके लिए कोई भी बुक वगैरह की रेफर करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसमें ज़्यादा ग्रामर नहीं आएगा। लास्ट ट्रांसको का जो पेपर था बहुत ही बेसिक सा पैसेज से रिलेटेड वगैरह क्वेश्चन पूछे गए थे, तो ईजिली आप वहाँ पे मार्क्स है वो स्कोर सकते स्कोर कर सकते हो। तो सारे के सारे जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। उसके अलावा how to prepare non technical subjects, okay, तो आप नॉन टेक्निकल सब्जेक्ट्स है वो यानी कि रीजनिंग है, एप्टीट्यूड है, आपको जो कोई भी यूट्यूब का चैनल पसंद है या फिर आप किसी का भी कोर्स है वो परचेस कर सकते हो। मैं पर्सनली यहाँ पे आपको कोई सजेस्ट नहीं करूँगा, लेकिन यूट्यूब पे अगर आपने जीरो टू हीरो का जो कोर्स है वो अगर आपने देख लिया, जीरो टू हीरो अगर आपने वहाँ पे सर्च कर लिया तो आपको प्लेलिस्ट वगैरह मिल जाएगी, किसका चैनल वगैरह है वो आपको जो सबसे टॉप पे आपको मिलेगा वही आप रेफर कर सकते हो। बहुत अच्छा है वो, मैं नाम नहीं ले सकता वहाँ पे चैनल का, लेकिन आप वहाँ पे जाके चेकआउट कर सकते हो। Hero to zero sorry zero to hero, okay sorry zero to hero, यानी कि एकदम बेसिक से एडवांस लेवल तक वो जो प्लेलिस्ट है वो आप रेफर कर सकते हो नॉन टेक्निकल सब्जेक्ट के लिए, यानी कि रीजनिंग के लिए और एप्टी के लिए। ओके, मराठी आप चाहिए कहीं से भी कर सकते हो। उसके अलावा इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स जो स्टूडेंट फर्स्ट टाइम प्रिपेयर कर रहे हैं तो उनके लिए मैं बता दूंगा कि कौन से कौन से सब्जेक्ट आपको सबसे पहले करने हैं। तो पावर सिस्टम का बहुत बड़ा हेवी हेवी वेटेज होता है यहाँ पे, तो आप ये सबसे पहले पावर सिस्टम करोगे। और ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ पावर सिस्टम करके जाओगे, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट है वो ऐसा मिस्टेक करेंगे कि लास्ट दो पेपर हुए थे वो सिर्फ पावर सिस्टम से ओरिएंटेड थे, तो ये भी पावर सिस्टम से रहेगा, ऐसा ज़रूरी नहीं है। तो पावर सिस्टम हमें मैक्सिमम वेटेज पे करना है, लेकिन उसके अलावा भी बाकी के सभी के सभी जो क्वेश्चन, सभी के सभी जो टॉपिक है या फिर सब्जेक्ट है वो हमें कंप्लीट करना है। और जिनका बहुत ही दो तीन या फिर चार पाँच मार्क के लिए छूट गया है तो उनको तो सभी के सभी सब्जेक्ट यहाँ पे करने हैं। और अगर डिजिटल एनालॉग का वगैरह क्वेश्चन आया कंट्रोल सिस्टम का, बहुत ही आसान सा होता है। अगर आपने स्किप कर दिया तो आप वहाँ पे कहीं ना कहीं पे अपना सिलेक्शन है वो खो दोगे। ओके, तो यहाँ पे सबसे पहले टॉप मोस्ट प्रायोरिटी जो मैंने रैंकिंग वाइज ही लिखा है, यहाँ पे पावर सिस्टम टॉप पे आएगा, उसके बाद इलेक्ट्रिकल मशीन्स, उसके बाद नेटवर्क थियरी आप करोगे क्योंकि सभी जगह पे यूज़ होता है।
इलेक्ट्रिकल मेजरमेंट्स आजकल बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। उसके बाद पावर इलेक्ट्रॉनिक्स, उसके बाद control system, digital, analogue and सबसे आखिर में सिग्नल सेल सिस्टम। तो जैसे आप स्टार्टिंग यहाँ से ही करोगे, जैसे जैसे आपको टाइम मिलते जाएगा वैसे आप एग्जीक्यूट करते जाओगे। शेड्यूलिंग कैसे करना है, कौन से कौन से डेज में कितने सब्जेक्ट कंप्लीट करने हैं, ये मैं आपको रफ आइडिया दे दूंगा नेक्स्ट वीडियो में। ओके, इसके अलावा और एक क्वेश्चन था कि अदर स्टेट के जो कैंडिडेट्स हैं वो अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि अदर देन महाराष्ट्र। तो ये जो अपना लास्ट वैकेंसी हुआ था तो उसका नोटिफिकेशन, फुल नोटिफिकेशन में यहाँ पे क्लियर कट इन्होंने मेंशन किया था कि candidate should be the domicile of the Maharashtra state. तो महाराष्ट्र स्टेट के अलावा आप बाहर से अप्लाई नहीं कर सकते। ठीक है, तो मैंने आई होप मैक्सिमम क्वेश्चन है वो कवर किए हैं। इसके अलावा अगर आपको कुछ भी डाउट है आप हमें नीचे कमेंट्स में पूछ सकते हैं, यहाँ पे कमेंट में हमें बता देना आपके डाउट्स है वो मैं नेक्स्ट वीडियो में कवर करने की कोशिश करूँगा। ठीक है, तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ।